Welcome to the Alpha Analyst. तो पहले पोस्ट मार्केट एनालिसिस कर लेते हैं, उसके बाद कल ट्यूसडे के दिन मार्केट में क्या काम करना है या निफ्टी कैसे बिहेव करेगा उसके बारे में थोड़ा डिस्कशन करेंगे। तो मैंने पहले से ही बोला था कि मार्केट में नेगेटिव सेंटीमेंट है तो उसका नेक्स्ट सपोर्ट मतलब कि सत्रह तीन सौ पचास है। तो मैं बहुत सारे अपने वीडियो में बोल रहा था कि मार्केट वहाँ तक आ सकता है, बट आज ह्यूज गैप डाउन मतलब कि हुआ और उसमें मार्केट ने कुछ सत्रह एक सौ सत्तर के अराउंड मार्केट ओपन हुआ। तो अभी जब मार्केट अपने टारगेट के पास ही खुल रहा है, जो हमने पहले से डिसाइड करा था कि ये ये सपोर्ट है, तो वहाँ पे भी मार्केट खुल रहा है, तो हमें उसमें ट्रेड लेने की जल्दी नहीं करनी है। ऐसे केस में मैंने बताया है कि मार्केट को थोड़ा टाइम देना चाहिए। तो पहले मैं क्या करता हूँ कि पहली पंद्रह मिनट की कैंडल का वेट कर लेता हूँ, फिर market second candle, third candle या जो भी कैंडल में उसके हाई को ब्रेक करता है तो हम मैं ऊपर कॉल की साइड बैठ जाता हूँ, या फिर उसके लो को ब्रेक करता है तो मैं पुट की साइड बैठ जाता हूँ। तो अभी पंद्रह मिनट का chart देख लेते हैं एक बार। हाँ, तो देखो ये उसका जो पंद्रह मिनट का कैंडल का जो हाई है वो ब्रेक हुआ, तो हम यहाँ से कॉल लेंगे। तो कॉल लिया यहाँ से, तो उसका स्टॉप लॉस क्या रहेगा, ये रहेगा। बट या फिर आप इसका ये क्लोजिंग प्राइस भी रख सकते हो, क्योंकि स्टॉप लॉस हमारा बहुत बड़ा नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये सत्रह करीबन सत्रह दो सौ पचास के अराउंड अगर हम लेते तो ये सत्रह दो सौ का हम स्टॉप लॉस रख सकते थे, चालीस पॉइंट चल जाता है स्टॉप लॉस, ठीक है। और फिर यहाँ से अगर किसी ने ट्रेड लिया होता, मैंने बताया था उस हिसाब से, तो यहाँ से कुछ यहाँ तक मार्केट गया तो अब तुमको आपको सत्तर अस्सी पॉइंट मिल गए होंगे, ठीक है। और इनकेस अगर मार्केट ने ये पंद्रह मिनट की कैंडल के बाद उसके लो को ब्रेक किया होता तो उसका हाई रहेगा, या ये फिर ओपनिंग प्राइस वो उसका या क्लोजिंग प्राइस जो भी है, डिपेंड है कि वो कैंडल रेड है या ग्रीन है, तो उसका स्टॉप लॉस आप रख सकते थे या नीचे की साइड के लिए हम बैठ सकते थे। अभी कल कैसे काम करना है उसके बारे में थोड़ा डिस्कशन कर लेते हैं। तो मार्केट में मुझे दिख रहा है कि एक रेंज बनी हुई है, ये वाली है सत्रह दो सौ अस्सी की, और ये ऊपर की साइड कुछ सत्रह तीन सौ पचास और सत्रह तीन सौ अस्सी के बीच ऐसा कुछ है। तो हम क्या करेंगे कि ये उसके हाई को ब्रेक करता है कल, तो हम कॉल की साइड बैठेंगे, तो ये जो पूरा ऊपर जो ये एक सेकेंड ये पूरा जो गैप दिख रहा है वो गैप फिल हो सकता है और मार्केट सत्रह पाँच सौ तक आ सकता है। और ये अगर नीचे की साइड का मतलब कि ब्रेक होता है सपोर्ट, तो फिर ये पहला टारगेट सत्रह दो सौ बीस है, और फिर उसके नीचे जाए तो फिर ये कल का लो है सत्रह एक सौ साठ एक सौ सत्तर मान लेते हैं, ब्रेक होगा तो सत्रह हज़ार सौ तक भी आ सकता है या सत्रह हज़ार तक भी आ सकता है, ठीक है। अगर गैप अप गैप डाउन खुल गया तो फिर पंद्रह वही हम अपना स्ट्रेटजी है कि पहले पंद्रह मिनट कैंडल बनने का वेट करेंगे, फिर उसके हाई को अगर ब्रेक करता है तो कॉल साइड, और पुट मतलब कि डाउन साइड लो को ब्रेक कर करता है तो पुट साइड बैठेंगे, ठीक है। बट वो फिर वो भी देखना है कि अभी हाई को ब्रेक कर दिया और ऊपर उसके वो जस्ट ऊपर ही रेजिस्टेंस है, तो फिर वो रेजिस्टेंस के लिए भी वेट कर लेना है, उसके बाद ट्रेड लेना है, क्योंकि फिर वो बीस तीस पॉइंट के लिए हम बैठेंगे तो उसका कोई मतलब नहीं बनता, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching and next video मिलते हैं।